नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत NCERT class 11 subject Hindi पाठ का नाम है गलता लोअर, जिसके लेखक हैं शेखर जोशी। तो इसे cbse बोर्ड में कोर के हिंदी के नाम से जाना जाता है और दूसरे बोर्ड में सिर्फ हिंदी के नाम से, जैसे मध्य प्रदेश। तो इसमें दिया है प्रश्न उत्तर। तो हमने इस पाठ के प्रश्न उत्तर दो भागों में रिकॉर्ड किए हैं, एक तो पहला पार्ट वन और दूसरा पार्ट टू। तो हम जब पार्ट टू हो जाएगा तो उसके पार्ट वन के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक भी दे देंगे। तो चलो फिर शुरू करते हैं और बहुत आसानी से हम पढ़ते हैं। जो पाठ के अंत में प्रश्न दिए उसी के उत्तर हम आपके सामने लेकर आए हैं। तो दिया पाठ के साथ, पाठ के साथ में पहला प्रश्न दिया कि कहानी के उस प्रसंग का उल्लेख करें जिसमें किताबों की विधा और घन चलाने की विद्या का जिक्र आया। देखो कहा कि कहानी जो पाठ है कि उस प्रसंग का उल्लेख करो जिसमें किताबों की विधा और घन चलाने की विद्या का जिक्र हो। घन यानी जो हथौड़े जैसा होता है, लोहा को पीटते हैं या उसका कोई आकार देते हैं पीट पीट कर, उसे हम घन कहते हैं। ठीक है, अब इसका उत्तर हम लिखते हैं। तो उत्तर इस प्रकार है, किताबों की विद्या का अर्थ है कि विद्यालय में मास्टर जी द्वारा धनराम को पढ़ना एवं पुस्तकीय ज्ञान कराया जाना तथा दूसरी ओर घन चलाने की विद्या में धनराम को पिता पैतृक व्यवसाय यानी लोहार का काम सिखा रहे थे। कहने का मतलब यह है कि जो धनराम था, जब वो विद्यालय जाता था तो उसके जो मास्टर साहब थे वो वहाँ पुस्तकी ज्ञान सिखाते थे, और जब वो घर जाता था तो उसके पिताजी व्यवसाय क्या थे, ये लोहार थे, तो उसे लोहारगिरी सिखा रहे थे। अब लोहारगिरी में उसके पिता क्या क्या चीज़ें सिखा रहे थे, जैसे दिया हुआ है, जैसे धोकनी फूकना, सान चढ़ाना, हथौड़ा व घन चलाना, ये चीज़ें सिखा रहे थे। दोनों प्रकार की विद्या धनराम एक साथ सीख रहा था। अब दोनों प्रकार की विद्या का मतलब वो स्कूल में मास्टर द्वारा जो पढ़ाया जाता वो सीख रहा था, और घर में पिताजी द्वारा जो लोहारगिरी सिखाई जा रही थी उसको भी सीख रहा था। अब आता है फिर आपका प्रश्न नंबर दूसरा। तो प्रश्न नंबर दूसरा इस प्रकार से दिया है, धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था? तो उत्तर, धनराम के द्वारा मोहन को प्रतिद्वंदी न समझने के कई कारण थे। तो पहला, सर्वप्रथम मोहन उच्च जाति का ब्राह्मण था और धनराम निम्न जाति का लोहार था। तो देखो दिया कि धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी क्यों नहीं समझता था, क्योंकि धनराम के द्वारा मोहन को प्रतिद्वंदी न समझने का कारण था सबसे पहले एक तो मोहन क्या उच्च जाति ब्राह्मण का था, ठीक, और धनराम निम्न जाति यानी लोहार का था, इसलिए वो अपना प्रतिद्वंदी नहीं मानता। तो उसको लगता था ये तो दूसरी जात का है, हमसे ऊंची जात का, हमारा ये प्रतिद्वंदी कैसे हो सकता है। फिर दिया आगे, बचपन से ही धनराम के मन में जातिगत हीनता का भाव भर दिया गया था, यानी बचपन से ही धनराम को बता दिया गया कि तुम छोटी जात के हो और उसका मित्र बड़ी जात का, इसीलिए वो पहले ही छोटे से ही उसका मन क्या हो गया, दब गया, जिस कारण धनराम मोहन को अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझता था। एक तो ये हो गया, ठीक है। फिर आता है दूसरा कारण। तो दूसरा कारण ये दिया है कि दूसरा कारण, मोहन कक्षा में सबसे अधिक होशियार था तथा मास्टर त्रिलोक सिंह का चहेता था। एक और कारण था कि मास्टर त्रिलोक सिंह कहते हैं कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनकर स्कूल और उनका नाम बहुत ऊंचा करेगा। तो दूसरा कारण ये दे दिया कि जो मोहन था वो कैसा था, पढ़ने में होशियार था, और जो मास्टर साहब थे त्रिलोक सिंह, उन्होंने कहा कह भी दिया था कि एक दिन बहुत बड़ा आदमी समझेगा। इसी दृष्टि से जो धनराम था वो अपने मोहन मित्र को प्रतिद्वंदी नहीं समझता था। अब प्रश्न नंबर आता है तीसरा। तीसरा दिया है, धनराम को मोहन के किस व्यवहार पर आश्चर्य होता है और क्यों? तो उत्तर हम इस प्रकार से इसका लिखेंगे। उत्तर, धनराम जब लोहे की छड़ को गोल नहीं बना पा रहा था, मोहन ने उसके हाथ से हथौड़ा लेकर छड़ को गर्म करके तुरंत गोल छल्ले के समान बना दिया। धनराम को मोहन की इस कलाकारी पर आश्चर्य नहीं होता है। उसके आश्चर्य का कारण था कि ब्राह्मण जात के युवक ने लोहार जात के लड़के की दुकान पर बैठकर अपने हाथों से काम किया। गांव में उच्च जात के टोले के आदमी निम्न जात के टोले, टोला का मतलब है मोहल्ले के व्यक्ति के पास बैठना अपनी शान के खिलाफ मानते हैं। देखो प्रश्न में दिया था कि जो धनराम है उसको मोहन पर आश्चर्य क्यों हुआ था। जब देखो धनराम क्या कर रहा था, धनराम अपने लोहे के गोले को गर्म करके क्या कर रहा था, उसे छड़ को आकार दे रहा था, लेकिन वो सही से छल्ला नहीं बना पा रहा था। तो उसका मित्र मोहन आया जो जात से ब्राह्मण था, उसने उससे धनराम को क्या करा, उसने उससे छड़ लिया और उससे छल्ले बना दिए। तो इस बात से वो नहीं आश्चर्यचकित था। इस आश्चर्यचकित होने का कारण था धनराम का कि एक ब्राह्मण जात का व्यक्ति होते हुए लोहार के साथ कैसे काम कर रहा है, इस बात से आश्चर्यचकित था, क्योंकि उसके यहाँ जो छोटी निम्न बड़ी जात के थे, निम्न जाति के साथ वो बैठना भी पसंद नहीं करते थे। प्रश्न नंबर आता है चार, मोहन के लखनऊ आने के बाद के समय को लेखक ने उसके जीवन का एक नया अध्याय क्यों कहा है? चलो उत्तर देख लेते हैं। उत्तर, लखनऊ आने पर मोहन की जिंदगी का एक नया अध्याय शुरू हुआ, क्योंकि घर की महिलाओं के अलावा मोहल्ले की अन्य महिलाओं का भी काम करना पड़ता था। रमेश उसकी हैसियत एक नौकर से अधिक नहीं मानते थे। उसका दाखिला भी एक साधारण स्कूल में हुआ था। वह मेधावी छात्र नए वातावरण तथा काम के बोझ के कारण अपनी पहचान नहीं बना पाया। साधारण तकनीक शिक्षा के बाद आजीविका के लिए वह कारखानों और फैक्ट्रियों के चक्कर लगाने लगा। उसके सुनहरे सपने टूट गए। इस प्रकार यह समय उसके जीवन का नया अध्याय था। देखो, धनराम को उसके पिता ने उसके मित्र रमेश के साथ कहाँ लखनऊ भेज दिया कि शहर में जाएगा, पढ़ेगा लिखेगा, बड़ा आदमी बनेगा। लेकिन उसने क्या किया, उसको ले गया और घर का काम कराता था। मोहल्ले की जो महिलाएं थी वो भी काम कराती थी और उसको एक साधारण से स्कूल में एडमिशन दिला दिया, जबकि वो पढ़ने में कैसा था, मेधावी था। बाद में फिर उसे एक तकनीकी शिक्षा का कोर्स करा दिया और बाद में क्या हुआ, कारखानों फैक्ट्रियों में वो क्या इधर उधर चक्कर काटता रहा। इस तरह से लेखक ने कहा कि उसके जीवन का ये नया अध्याय था। उसने सोचा कुछ और था और हुआ कुछ और था। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर पाँच, मास्टर त्रिलोक सिंह के किस कथन को लेखक ने जबान के चाबुक कहा और क्यों? तो उत्तर, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ से लगे इसमें। इस कथन को लेखक ने जबान का चाबुक कहा है। मास्टर त्रिलोक सिंह धनराम को मार मार कर पाड़ा याद कराना चाहते थे, परंतु धनराम याद नहीं कर पाता था। तब उन्होंने सोचा कि शायद इस बात से पढ़ने लगे, क्योंकि शारीरिक चोट की तुलना में वह बाड़ी की चोट अधिक गहरी होती है। फिर धम धनराम ने इसके बाद पढ़ाई छोड़कर पैतृक धंधा लोहारगिरी को ही अपना लिया। देखो, जो धनराम के मास्टर थे, ठीक है, वो क्या करते थे, उसको पढ़ा याद करवाते थे और उसको पढ़ा याद ही नहीं होता था। जब याद नहीं होता तब मार मार को उसको सही कर देते और बहुत ऊल फजूल बोलते थे। उनको लगता था शायद मारने और गलत शब्दों का प्रयोग करने से इसमें कोई सुधार आ जाए, यानी पढ़ा याद कर ले, लेकिन फिर भी वो नहीं कर पाता था। उसने क्या करा, पढ़ाई लिखाई कर दी बंद और सीधे अपने पिताजी का पैतृक लोहारगिरी पकड़ लिया। उसको बड़े जल्दी समझ में आ गया कि पढ़ाई लिखाई तो बेकार है, अपने इसी धंधे में लग जाओ। फिर प्रश्न नंबर आता है छः, बिरादरी का यही सहारा होता है। अब इसमें का किसने किससे कहा? उत्तर, पुरोहित बंसीधर तिवारी ने बिरादरी के एक संपन्न परिवार के युवक रमेश से कहा। ठीक, ये बात कब कही थी? जब बंसीधर तिवारी के पुत्र मोहन को रमेश अपने साथ लखनऊ ले जाता है, तब उसने ऐसा कहा था। फिर आता है खा, किस प्रसंग में कहा है? ये हो गया प्रश्न। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा इस प्रकार से, उत्तर ये रहा, बंसीधर ने अपने पुत्र मोहन की पढ़ाई की चिंता रमेश के समक्ष प्रकट की तो रमेश ने उसकी पढ़ाई की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली। तो पंडित जी ने रमेश की सहानुभूति से गदगद होकर कहा कि अपनी बिरादरी अर्थात जात के ये लोग समय पर काम आते हैं। ठीक, इसमें सीधा सीधा है कि बंसीधर ने अपने पुत्र को क्या मोहन की पढ़ाई की चिंता रमेश को बताई, रमेश उसको अपने साथ लखनऊ ले गया तो उस बड़ा प्रसन्न हुआ कि, और फिर कहता कि देखो अपनी जात का व्यक्ति ही अपने काम आ गया। फिर आता है प्रश्न नंबर गा, दिया हुआ कि किस आशय से कहा। उत्तर लिखेंगे, बंसीधर पुरोहित ने रमेश की दी हुई सहानुभूति व एहसान को स्वीकार करते हुए कहा, पुरोहित जी के कहने का आशय था कि अपनी बिरादरी के लोग ही एक दूसरे के दुख दर्द को समझते हैं, परंतु पुरोहित जी का यह विचार बिल्कुल गलत था। इसमें रमेश की सहानुभूति नहीं, स्वार्थ था। देखो, मोहन के पिता का लगता था कि रमेश देखो अपने लेकर जा रहा, उन्हें लगता है ये अपने बरादरी का इसलिए मदद कर रहा, बल्कि ऐसा नहीं था। रमेश तो सिर्फ अपने स्वार्थ के कारण उसको ले जा रहा था, बरादरी से उसे कोई लेना देना नहीं था। पर आता है प्रश्न नंबर घा, क्या कहानी में यह आशय स्पष्ट हुआ है? उत्तर, कहानी में यह आशय की बरादरी का ही सहारा होता है, बिल्कुल खरा नहीं उतरा है। रमेश मोहन को एक मुफ्त का नौकर समझकर ले गए थे। वे उसे अपनी बरादरी या जात का ना मानकर नौकर की हैसियत से देखते थे। एक मेधावी बालक का भविष्य नष्ट हो गया। रमेश ने मोहन के पिता की सरलता व गरीबी का लाभ ही उठाया, लाभ ही लाभ उठाया। एक साधारण स्कूल में दाखिला दिलाकर आठवीं पास करा दी। फिर एक अनुपयोगी तकनीकी स्कूल में भेजकर उसके दो ढाई साल और बर्बाद करा दिए। अंत में ना वह उच्च शिक्षा ले पाया और ना ही पढ़ पद, है ना। फिर दिया, एक बेरोजगार व अकुशल कारीगर बनकर गांव लौटा। यह सब बिरादरी का ही दोष था। देखो, जो रमेश था मोहन को ले गया लखनऊ, उसके पिताजी को तसल्ली दिला दिया कि हम इसे अच्छे स्कूल में पढ़ाएंगे लिखाएंगे, लेकिन वहाँ ले जा ले गया और उसकी क्या घर का खूब काम कराता था, यानी उसकी हैसियत मोहन की नौकर के बराबर थी। बाद में उसे एक साधारण से स्कूल में एडमिशन दिला दिया जहाँ उसने आठवीं पास करी। फिर ऐसी तकनीकी शिक्षा दिलाई जो किसी काम की नहीं थी। उसके दो ढाई साल वहाँ बर्बाद हो गए। इस तरह से रमेश ने मोहन का पूरा जीवन बर्बाद कर दिया, एक मेधावी छात्र का। बाद में वह गांव आया तो ना तो उसमें कोई क्या थी अकुशल, अकुशल का अर्थ होता है उसमें कोई भी कुशलता नहीं हो पाई, यानी कुछ भी सीख नहीं पाया, ना तो वो टेक्निक सीख पाया किसी प्रकार की, ना कोई पद पा पाया। और क्या हुआ इसमें, इसका मोहन कुछ नहीं कर पाया, सीख पाया, किसका दोष है? उसकी जाति का ही दोष है। प्रश्न नंबर छः तो दिया है कि उसकी आंखों में एक सर्जक की चमक थी, कहानी का यह वाक्य। तो पहला दिया किसके लिए कहा गया? उत्तर, कहानी का यह वाक्य मोहन के लिए कहा गया। पर आता है छठवें का खा दिया, किस प्रसंग में कहा गया है? तो इसका उत्तर होगा अगला। तो दिया है कि मोहन हंसुए पर धार रखने के लिए धनराम लोहार की दुकान पर गया। वहां पर धनराम एक लोहे की छड़ को गोल आकार में बनाने का प्रयास कर रहा था, लेकिन फिर भी सफल नहीं हो रहा था। मोहन ने अपनी अभिजात ब्राह्मण जाति की भावना का त्याग कर हथौड़े की सहायता से छड़ को गोल कर दिया था। अतः मोहन ने जातगत अभिमान को त्याग कर लोहार की सहायता की थी। उस मानवता के कार्य के कारण मोहन की आंखों में चमक थी। देखो प्रश्न में क्या पूछा गया पहले ये किस प्रसंग में कहा गया। देखो मोहन क्या हुआ, वो कुछ सीख तो पाया नहीं था और गांव आया, जाति से ब्राह्मण था। जब उसने अपने मित्र की लोहे की छड़ लेकर उसको आकार गोला कर दिया तो मोहन को क्या, ए, धनराम को क्या बहुत आश्चर्यचकित हुआ। आश्चर्यचकित होने का कारण ये नहीं था कि उसने उसका सहयोग किया, आश्चर्यचकित होने का कारण ये था कि एक ब्राह्मण का पुत्र होते हुए भी वह उसके साथ बैठकर काम कर रहा है। पर आता है प्रश्न नंबर का, यह पात्र विशेष के किन चारित्रिक पहलुओं को उजागर करता है? उत्तर, यह पात्र, पात्र का अर्थ है कलाकार, विशेष मोहन के अनेक चारित्रिक पहलुओं का उजागर करता है। तो सबसे पहला आएगा बिंदु नंबर पहला, सबसे पहले तो वह जाति अवमान को बेकार मानता है। दूसरा, सामाजिक विधि विधानों को समझता है। फिर तीसरा दिया हुआ है कि छोटे से काम में अपनी कुशलता दिखाता है। चौथा, जातगत आधार पर बने झूठे भाईचारे की जगह मेहनत कसों के सच्चे भाईचारे को बड़ा मानता है। तो ये देखो कुछ क्या हो गई जो विशेषताएं हो गई कि पात्र विशेष के किन चारित्रिक पहलुओं को उजागर किया गया है, किसके, मोहन के। अब आता है अगला भाग। तो अगला भाग दिया पाठ के आसपास, इससे संबंधित प्रश्न और उत्तर। तो चलो देख लेते हैं। प्रश्न नंबर दिया पहला, पहला दिया कि गांव और शहर दोनों जगहों पर चलने वाले मोहन के जीवन संघर्ष में क्या फर्क है, चर्चा कर करें और लिखें। प्रश्न में ये कहा गया कि जो मोहन है वो शहर में भी रहा और गांव में भी रहा, तो दोनों जगह चलने वाले मोहन की जीवन संघर्ष में क्या फर्क रहा, चर्चा करना है। ठीक है, तो इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे। मोहन को शहर और गांव दोनों ही जगहों पर संघर्ष करना पड़ा। जब वो गांव में था तो भी संघर्ष कर रहा था, शहर में गया वहां भी करना पड़ा, परंतु दोनों जगहों के संघर्ष में अंतर था। गांव के स्कूल में मेधावी होने के कारण उसका सम्मान होता था, परंतु आगे की पढ़ाई के लिए चार मील दूर जाना पड़ता था, जिसमें दो मील की तो चढ़ाई करनी पड़ती थी, नदी पार करनी पड़ती, बरसात के मौसम में यजमान के यहाँ रहना पड़ता था तथा आर्थिक तंगी भी थी। परंतु शहर में उसे दूसरों के घर रहना पड़ा, जहाँ उसकी हैसियत नौकरों जैसी थी। विद्यालय भी अच्छा नहीं था तथा तकनीकी शिक्षा भी निम्न स्तर की थी। नौकरी के लिए उसे जगह जगह भटकना पड़ा। आखिर में बेरोजगार के रूप में उसे गांव लौटना पड़ा। तो ये हो गया उत्तर। अब इसको समझ लो। देखो इसमें ये कहा कि जब मोहन गांव में था तो इसके गरीबी थी और गांव के स्कूल में पढ़ता था और पढ़ने के साथ मेधावी था, सम्मान पाता था। लेकिन गांव में भी उसको चार मील दूर जाना पड़ता था, जिसमें दो मील की चढ़ाई होती थी। बारिश के मौसम में उसे अपने रिश्तेदारों के यहाँ रुकना पड़ता था। यानी इस तरह उसे गांव में भी संघर्ष करना पड़ा था। और जब वो शहर गया तो रमेश ने उसे अपने घर में खूब काम कराया, उसकी हैसियत नौकरों जैसी रही और बाद में साधारण स्कूल में उसको पढ़ाया। फिर उसको बेकार की किसी काम की ना तकनीकी शिक्षा दिला दी, जिससे उसे किसी प्रकार की नौकरी नहीं मिली।
कुल मिलाकर वह फिर बाद में गांव बेरोजगार होकर वापस आया। इस तरह उसे शहर में भी संघर्ष करना पड़ा। प्रश्न नंबर आता है दूसरा, एक अध्यापक के रूप में त्रिलोक सिंह का व्यक्तित्व आपको कैसा लगता है? अपनी समझ में उनकी खूबियों और खामियों पर विचार करें। तो त्रिलोक सिंह की व्यक्तित्व की खूबियां और खामियां दोनों बतानी है। उत्तर, मास्टर त्रिलोक सिंह एक शिक्षक के रूप में व्यक्तित्व सामान्य ही था। उनके जीवन की खूबी थी कि वह बच्चों को लगन से पढ़ाते थे, यानी त्रिलोक सिंह की ये खूबी थी कि वो बच्चों को लगन से पढ़ाते थे। ठीक, मेधावी छात्रों के उज्जवल भविष्य की कामना करते थे, बच्चों में अनुशासन रखते थे। ये क्या थी उनकी खूबियां थी। दूसरी ओर उनमें कुछ खामियां भी थी। क्या खामियां थी? वह छात्रों को थोड़ी सी भी गलती होने पर संटी से मारते थे, ठीक, यानी छड़ी से, अशब्द कहते थे, जातिगत भेदभाव करते थे, बच्चों से फ्री का अपना काम करवाते थे, बालकों को समझ नहीं पाते थे, पढ़ाने में परंपरागत तरीकों को ही अपनाते थे। तो देखो दोनों ही खूबियां किसके, तो लोग जो मास्टर साहब थे उनकी दी हैं कि खूबी क्या थी, वो मेहनत से पढ़ाते थे, अनुशासन रखते थे, उनके अच्छे जीवन की कामना करते थे। और खामियां क्या थी, जिसमें कमियां रहती थी जिन छात्रों में उनकी खूब पिटाई करता था, जातिगत आधार पर भेदभाव करता था और अपना स्वयं का काम वो करवाते थे और बालकों का मनोवैज्ञानिक उनका समझ नहीं पाते थे कि इन्हें वास्तव में कैसे पढ़ाना चाहिए। उनकी पढ़ाई का जो स्तर था परंपरागत था, नई तरीके से वो नहीं पढ़ाते थे। अब आता है प्रश्न नंबर तीसरा, गलता लोहा कहानी का अंत एक खास तरीके से होता है, क्या इस कहानी का कोई अंत अन्य अंत हो सकता था? चर्चा करें। तो देखो उत्तर में हम लिखेंगे इस तरह से कि उत्तर इस प्रकार से आपका रहेगा। गलता लोहा कहानी में लेखक ने कहानी का अंत बचपन के सहपाठी के शैक्षिक व जाति भेद को मिटाकर सुखांत बना दिया। इसके साथ ही शिक्षित बेरोजगार युवक की ही चिंता के खेतों में रुचि दिखा सकते थे। जैसे मोहन ने वृद्ध पिता की जिम्मेदारी को स्वयं निभाया और उसे पिता के साथ खेतों में काम करते दिखाया जा सकता था। अब इसको ऐसे समझ लो, पहले प्रश्न एक बार और पढ़ समझ लो। ये कहा गया कि गलता लोहा कहानी का अंत एक खास तरीके से होता है, क्या इस कहानी का कोई अन्य अंत हो सकता था? तो अनंत में ये कहा गया कि गलता लोहा का जो लेखक ने कहानी में अनंत अंत बचपन के सहपाठी के शैक्षिक व जाति भेदभाव को मिटाकर सुखांत रूप में बताया है। ठीक है, तो ये भी कहा गया है कि इसके साथ ही बेरोजगार युवक की चिंता के खेतों में रुचि दिखा सकते थे। कहने का मतलब यह है कि अगर मोहन चाहता तो वह खेती बाड़ी करके भी अपने पिता के साथ हाथ बटा सकता था। ठीक, इस तरह से भी इसका अंत किया जा सकता था। तो ये हो गया आपका पार्ट वन में जो प्रश्न उत्तर थे। ठीक है, अब पार्ट टू में पार्ट गलता लोहा के शेष प्रश्न उत्तर आपको पार्ट टू में मिलेंगे।
जैसे ही पार्ट 2 कंप्लीट हो जाएगा हम पार्ट 1 में उसकी लिंक दे देंगे, ठीक है। और अगर उसके बाद भी इस पार्ट से संबंधित किसी प्रकार का आपके मन में कोई डाउट हो, प्रश्न, तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आपको प्रश्न उत्तर कैसे लगे। तो फिर आज के लिए इतना ही, अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।